तो आप लोग ज़्यादातर कमेंट करते हो कि सर विदाउट Income Proof का लोन नहीं मिलता है। तो देखिए मैं आपको यहाँ पे प्रूफ दिखा रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पे प्रूफ देखिए, सबसे पहले ये जो लोन अमाउंट है ये दस हज़ार आठ सौ मेरा मिला हुआ है और यहाँ पे डेट भी देखिए कब मिला है। सिर्फ मैंने ये जो लोन है कुछ दिन पहले लिया है, इक्कीस दिसंबर 2022 को ये लोन मेरा अप्रूवल हुआ है। और उससे पहले देखिए इस लोन कंपनी से मैंने कितना बार लोन लिया है। देखिए यहाँ पे पहला लोन है नौ हज़ार, सात हज़ार, छः हज़ार और यहाँ पे चौथा लोन जो मिला है नौ हज़ार। यानी कि जब जब मैं लोन का रिपेमेंट कर देता हूँ लिमिट इंक्रीज होते चला जाता है, ठीक है। और ये लिमिट जो है पूरे तीस हज़ार तक आपका हो सकता है, ठीक है। ये कंपनी मैक्सिमम आपको तीस हज़ार का ही लोन प्रोवाइड करवाता है बिना Income Proof का। देखिए अगर आपके पास कोई भी Income Proof नहीं है, ठीक है, और आप लेना चाहते हैं Personal loan, तो ये कंपनी जो है आपको तुरंत जो है लोन प्रोवाइड करवा देता है। सिर्फ दो मिनट का ही टाइम आपको यहाँ पे लगेगा, दो मिनट के अंदर आपको लोन मिल सकता है। तो फ्रेंड अगर आपको भी पैसे की इमरजेंसी है और आप लेना चाहते हैं Personal loan, तो आप लोगों से एक रिक्वेस्ट रहेगा कि वीडियो को अगर अभी तक लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किए तो चैनल को भी सब्सक्राइब करना ना भूलिए, क्योंकि मैं इस चैनल पर लगातार इस प्रकार की इन्फॉर्मेशन वाली वीडियो आप लोगों को प्रोवाइड करवाता हूँ। अभी मैं दिखाता हूँ कि कौन सा कंपनी है जिससे आपको जो है without Income Proof का लोन मिलेगा। तो देखिए यहाँ पे लोन लेने से पहले कंपनी के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन जो आप लोगों को जानना चाहिए। आप लोग क्या करते हैं, पूरा वीडियो को नहीं देखते हैं, वीडियो को स्किप कर देते हैं और बाद में कहते हैं कि सर लोन नहीं मिला। पूरा प्रोसेस समझ लीजिए, ठीक है, कैसे कर कर अप्लाई करना है, क्या क्राइटेरिया है, ये सारा चीज़ अगर आपको समझ आ जाएगा तो उसके बाद अगर आप लोन अप्लाई करेंगे तो नाइन्टी परसेंट चांस होता है लोन अप्रूवल होने का, ठीक है। तो यहाँ पे कंपनी कहता है कि ये जो है कंपनी, ये RBI register NBFC online app India का एप्लीकेशन है और एनबीएफसी से रजिस्टर है, ठीक है। किसी भी कंपनी से ऐसे लोन के लिए अप्लाई नहीं करना है। सबसे पहले एप्लीकेशन के बारे में डिटेल्स पूर्वक यहाँ पे समझ लीजिए। ये कंपनी क्या कह रहा है कि explain for credit for small business purchase, ठीक है। अगर आपको यहाँ पे तीस हज़ार का लोन लेना है, जैसे कि कोई बिजनेस के लिए भी आप ले सकते हैं या तो फिर पर्सनल ले सकते हैं, तीस हज़ार का लोन ये कंपनी आपको मिलता है, देता है, ठीक है। बारह महीना का आपको मैक्सिमम टाइम दे सकता है। अठारह परसेंट का हायर इंटरेस्ट हो सकता है, ऐसा नहीं कि अठारह परसेंट लगेगा, कम ज़्यादा भी हो सकता है। प्रोसेसिंग फ़ी अगर आप तीस हज़ार का लोन लेते हैं साढ़े सात सौ कटेगा। टोटल आपको जो इंटरेस्ट देना होगा एक साल के अंदर वो तीन हज़ार पाँच रुपया लगेगा। ई एम आई आपका सत्ताईस सौ पचास रुपया लगेगा, जो कि बारह मंथ में आपको यहाँ पे पेमेंट करना होगा, ठीक है। और आपका बैंक अकाउंट के अंदर पैसा कितना आएगा, तो बैंक अकाउंट के अंदर आएगा उनतीस हज़ार दो सौ पचास रुपया। और आप जब एक साल में जब प्रत्येक बार आप यहाँ पे सत्ताईस सौ पचास, सत्ताईस सौ पचास करके किस्त पेमेंट करेंगे, टोटल टोटल जो आपको यहाँ पे पेमेंट करना होगा वो तैंतीस हज़ार आपको पेमेंट करना होगा। यानी कि एक साल के अंदर आपको ये जो कंपनी है महज तीन हज़ार का इंटरेस्ट यहाँ पे ज़्यादा आप लोगों से ले रहा है, ठीक है। अब इस कंपनी के बारे में ये भी जानना है कि ये कंपनी किन लोगों के लिए लोन प्रोवाइड करवाता है। सबसे पहले क्राइटेरिया इंपॉर्टेंट है, ठीक है। क्राइटेरिया मैच होगा तो फिर लोन के लिए अप्लाई कीजिए। देखिए बहुत प्रकार का ये जो कंपनी है लोन प्रोवाइड करवाता है। जैसे कि अगर आप का कोई मेडिकल शॉप है, ठीक है, हार्डवेयर दुकान है या कोई बेकरी शॉप है और आपको चाहिए कुछ ऐसा पैसा जिससे आप बिजनेस को ग्रो कर सकते हैं, तो ये कंपनी इंस्टेंट आपको प्रोवाइड करवा देता है विदाउट Income Proof का। ये कंपनी प्रोसेस भी बता रहा है कि कैसे कर कर लोन के लिए अप्लाई करना है। तो लोन अप्लाई करने के लिए सबसे पहले एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना होगा। एप्लीकेशन का नाम मैं आगे वीडियो में आपको दिखाऊंगा। उसके बाद रजिस्ट्रेशन प्रोसेस में आपको अपना मोबाइल नंबर और इसका टर्म एंड कंडीशन जो भी बेसिक इन्फॉर्मेशन है, परमिशन उसको अलाउ करना होगा। और डॉक्यूमेंट्स में सिर्फ आपको पैन कार्ड और आधार कार्ड का नंबर चाहिए, कोई भी फिजिकल डॉक्यूमेंट्स नहीं लगेगा। ये सिंगिंग ऑनलाइन कंप्लीट करना होगा। उसके बाद ये जो पैसा है सीधे आपके बैंक अकाउंट के अंदर ट्रांसफर हो जाएगा। अब यहाँ पे देखिए बहुत ऐसे एप्लीकेशन है जो ऑलरेडी प्ले स्टोर पर चल रहा है, तो फिर इस एप्लीकेशन पे लोन क्यों लिया जाए। तो देखिए इसका बड़ा ही यहाँ पे अति सुंदर यहाँ पे जवाब है। तो यहाँ पे है कि ये company low interest and processing fee पर लोन प्रोवाइड करवाता है। Online personal loan approval in just five minute, सिर्फ पाँच मिनट के अंदर आपको अप्रूवल मिल जाता है। No collected credit card required, कोई भी क्रेडिट कार्ड का रिक्वायर्ड नहीं है। हंड्रेड परसेंट एप्लीकेशन सेफ है, ठीक है, सेफ एंड सिक्योर है, क्योंकि यहाँ पे आरबीआई इसको रेगुलेट कर रहा है, तो इसका मतलब है ये एनबीएफसी के नियम को मानता है और एनबीएफसी से जुड़कर ही ये कंपनी काम कर रहा है, ठीक है। यहाँ पे देखिए तीन इनका मर्चेंट पार्टनर है, S I Sebra capital, mass capital and federal bank. Federal bank का नाम आपने सुना ही होगा, एक बड़ा बैंक है जो इनके साथ टाइप किया हुआ है। कस्टमर केयर का भी नंबर आपको देखने को मिल जाता है, अगर आप इनसे कॉन्टैक्ट करना चाहें तो इनके कस्टमर केयर का भी नंबर देखने को मिलता है। आप एप्लीकेशन का नाम देखिए, एप्लीकेशन का नाम है किस्त इंस्टेंट लाइन ऑफ क्रेडिट। ये पर्सनल लोन भी प्रोवाइड करवाता है और क्रेडिट भी प्रोवाइड करवाता है, जैसे कि मैंने आपको शुरू में दिखाया। जैसे ही आप एप्लीकेशन को ओपन करेंगे तो कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आप लोगों के सामने आएगा। तो जो प्रोसेस बताया उस प्रोसेस करने के बाद यहाँ पे लोन आपका अप्रूवल हो जाता है, ठीक है। यहाँ पे देखिए जो शुरू में मैंने आपको बताया कि दस हज़ार आठ सौ का लोन मैंने अप्लाई किया था और मेरा जो है अप्रूवल हो चुका है। उसका रिपेमेंट भी मैंने यहाँ पे कर दिया है। यहाँ पे आठ दिन के बाद फिर से यहाँ पे पेमेंट करना होगा। अब यहाँ पे समझिए कि अगर हमें दस हज़ार का लोन मिला है तो उस दस हज़ार आठ सौ का जो लोन मिला है उसके बाद मेरे बैंक अकाउंट के अंदर कितना ट्रांसफ़र हुआ है, ठीक है। तो डिटेल्स में हम चलते हैं और डिटेल्स में जाके आपको दिखा देते हैं ताकि आप लोगों को क्लियर समझ आ जाए तो कितना यहाँ पे इंटरेस्ट लग रहा है, कितना प्रोसेसिंग फ़ी लग रहा है। क्योंकि अगर आपको बेटर लगेगा तभी अप्लाई करें, अगर नहीं लग रहा है कोई अदर कंपनी ट्राई कर सकते हैं, आपकी इच्छा, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए लोन अप्रूवल हुआ है दस हज़ार आठ सौ का। प्रोसेसिंग फ़ी भैया यहाँ पे कट रहा है ग्यारह सौ सात रुपया और जीएसटी जो गवर्नमेंट का है वो एक सौ निन्यानवे रुपया छब्बीस पैसे। बैंक अकाउंट के अंदर रिसीव कितना हो रहा है चौरानवे सौ चौरानवे रुपये, ठीक है, जिसमें से इंटरेस्ट अमाउंट इंटरेस्ट अमाउंट यहाँ पे एक सौ सात रुपया लग रहा है। देखिए यहाँ पे इनका जो फंडा है ना उसको समझना होगा, मतलब एक सौ सात रुपया इंटरेस्ट ले रहा है और यहाँ पे दस हज़ार आठ सौ क्या ले रहा है, ये दस हज़ार आठ सौ का लोन अप्रूवल हुआ, एक सौ रुपया इंटरेस्ट और ग्यारह सौ रुपया प्रोसेसिंग फ़ी। अब बोलिए अगर इतना ज़्यादा प्रोसेसिंग फ़ी ले रहा है तो ये जो कंपनी है ये कितना ज़्यादा लोगों से पैसा मतलब इंटरेस्ट के तौर पर तो नहीं ले रहा है, क्योंकि वो आरबीआई के रेगुलेटर के हिसाब से काम करता है। वो क्या कर रहा है, प्रोसेसिंग फ़ी के नाम पर पेमेंट कर रहा है। अब देखिए यहाँ पे टाइम भी ज़्यादा नहीं मिलता है, पंद्रह दिन का ही टाइम मिलता है, पंद्रह दिन का। और एप्लीकेशन में बताया कि दो साल का, लेकिन मिलेगा नहीं भैया। अगर आपको पंद्रह दिन के लिए लोन लेना है तो ये कंपनी दे रहा है, देखिए पंद्रह दिन का टाइम मिला है। अगला यहाँ पे जो है सेकंड किस्त के लिए दो साल का टाइम है, यानी कि लगभग लगभग यहाँ पे हंड्रेड परसेंट का हंड्रेड परसेंट पैसा ये रिपेमेंट करवा ले रहा है। उसके बाद फिर यहाँ पे देखिए सेकंड दिसंबर 2024 में फिर आपको पेमेंट करना पड़ेगा पाँच सौ चालीस रुपया। तो ये कुछ फंडा है किस्त एप्लीकेशन का। अगर आप लोन लेना चाहते हैं तो वो आपकी इच्छा है, अगर नहीं लेना चाहते हैं तो कोई दिक्कत नहीं, वो भी आपकी इच्छा है। देखिए मैंने अपने चैनल के ऊपर बहुत सारा वीडियो अपलोड किया हुआ है जिसमें instant personal loan, without income proof, without salary slip, ठीक है, विदाउट आपका विदाउट जो है क्रेडिट कार्ड, मतलब बहुत सारा वीडियो आपको देखने को मिलेगा। आप अपने हिसाब से चेकआउट कर सकते हो। अगर इस वीडियो में आपको लगता है कि मेरे हिसाब से लोन नहीं मिल रहा है ये कंपनी, तो बहुत सारा वीडियो है ऑलरेडी, उस वीडियो को देखकर आप लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। और फ्रेंड आप लोगों का ज़्यादातर कमेंट आता है कि सर आपसे मैं कॉन्टैक्ट कैसे करूँ, तो देखिए अगर आपको कोई क्वेरी है, जैसे कि कोई सवाल है या कोई राय आप देना चाहते हैं, तो उसके लिए क्या करें, आप डायरेक्टली हमसे इंस्टाग्राम पर जुड़ सकते हैं। इंस्टाग्राम का लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे प्रोवाइड करवाया है, वहाँ से जाकर आप हमसे डायरेक्टली कांटेक्ट कर सकते हैं। और इस वीडियो रिलेटेड कोई भी सवाल अगर आपका है, ठीक है, तो डायरेक्ट कमेंट सेक्शन पे लिखिए, मैं कोशिश करूंगा उसका जो है आंसर देने का। तो इस तरह का इंटरेस्टिंग वीडियो अगर आप देखना पसंद करते हैं तो वीडियो को जो है लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, नोटिफिकेशन को ऑल पे फिट कर दीजिए, ताकि जब भी मैं वीडियो को अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो चलिए फ्रेंड, मिलते हैं किसी अगले वीडियो में।